हेलो दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ABC classes by Rajan Verma. दोस्तों जैसा कि मैंने बहुत पहले ही आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया था कि आपका एग्ज़ाम जो है नवंबर नवंबर मंथ में होगा और नवंबर मंथ में मैंने बताया था सेकेंड वीक में, ठीक है। तो सेकेंड वीक में तो नहीं हो रहा है, लेकिन आपका नवंबर में हो रहा है और आपका Admit Card जो है जारी कर दिया गया है। Admit Card download लिंक जो है मैंने क्या, एक तो ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आप देख सकते हैं और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दिया है, ठीक है। तो आप सीधा वहाँ पे क्लिक करके भी अपना Admit Card download कर सकते हैं। दोस्तों बस ये जो वीडियो है बहुत छोटा सा होने वाला है और होने क्या वाला होने क्या वाला है यहाँ पर कि एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट यार क्वालिफाई करने के लिए आपने पढ़ाई कर ली, मेहनत कर ली, बट कुछ छोटी छोटी बातें हैं, बस वही चीज़ें आपके आपको बताने वाला हूँ, ध्यान दीजिएगा। बिल्कुल तुरंत चलते हैं अपने पार्ट वन पे। पार्ट वन और पार्ट टू ये तो देखिए आपका पेपर का हिस्सा है। पहले पार्ट वन होगा, पहले पार्ट वन होगा पचास क्वेश्चन ट्रिपल सी लेवल, ठीक है। Negative marking one upon four, पचास क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स का पेपर, ठीक है, जिसमें आपको क्या करना है, बीस नंबर, कितना, बीस नंबर आपको लाना ही लाना है, ये आपको क्वालिफाई करना ही करना है, ठीक है, क्वालिफाई करना ही करना है। अब आप एक चीज़ और समझिएगा, आपका कंपटीशन मान लेते हैं कि आप हंड्रेड परसेंट बच्चे हैं, हंड्रेड परसेंट बच्चे पेपर दे रहे हैं, आपका कंपटीशन फोर्टी परसेंट यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, चालीस परसेंट कॉम्पिटिशन यहीं ख़त्म हो जाएगा। अब आप ये मत समझिएगा कि जो चालीस परसेंट कॉम्पिटिशन ख़त्म होगा केवल कंप्यूटर की वजह से, उनका ये पोर्शन अच्छा नहीं था। एक्चुअली में उनका यही पोर्शन अच्छा था, उनका सिर्फ ये नहीं अच्छा था, समझ रहे हैं। उनका ये पोर्शन बहुत अच्छा था, लेकिन केवल ये पोर्शन ही अच्छा नहीं था, जिसकी वजह से वो बच्चे यहाँ पे बाहर हो गए। लेकिन एक वो एवरेज बच्चा, ठीक है, मैं खुद को भी हमेशा से एवरेज ही मानता हूँ, ठीक है, और एवरेज मानता हूँ, कभी घमंड नहीं किया, जिसकी वजह से कई एग्जाम क्वालिफाई किए, ठीक है। तो एक वो एवरेज बच्चा जिसने यहाँ पर भी मेहनत की और यहाँ पर भी की, बैलेंस बना के चला, क्योंकि उसको पता है यहाँ क्वालिफाई नहीं हुए तो यहाँ पे हम तोप मार देंगे तो भी कुछ नहीं होना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ, फिफ्टी क्वेश्चन है, तो ये पचास क्वेश्चन है, इजी भी नहीं होगा और टफ भी नहीं होगा, ठीक है। लेकिन हंड्रेड परसेंट आपको श्योर बता रहा हूं, hundred percent sure, twenty five question, ठीक है, आपको इजी वाले मिलेंगे, इजी टू मॉडरेट वाले मिलेंगे, जिस जिस पर थोड़ा सा अगर आप फोकस करके ध्यान दोगे, क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा फोकस करेंगे, क्योंकि ऑप्शन क्या होता है ना, कभी-कभी मिलते जुलते हैं तो हम कंफ्यूज होने की वजह से गलत कर देते हैं। लेकिन 25 क्वेश्चन आपको ऐसे मिलने वाले हैं कि आप यहाँ पे बहुत इजीली क्वालिफाई कर सकते हैं, समझ रहे हैं, बहुत इजीली क्वालिफाई कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको केवल वो 25 क्वेश्चन, मतलब 20 क्वेश्चन ही तो आपको पास करने हैं, लेकिन ये अब 20 ही नहीं 25 लेकर चलिए। एक चीज और बताता हूं आपको, अब इस 25 क्वेश्चन, ये जो 25 क्वेश्चन इजी वाले होंगे वो एक मतलब एक क्रॉनिकल में तो नहीं होगा, लगातार तो नहीं होगा, एक इजी आ गया एक हार्ड आ गया, है ना, फिर पता चला हार्ड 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 हार्ड, फिर इजी इजी, फिर हार्ड, फिर इजी, फिर हार्ड, इजी इजी इजी, ठीक है। ये मैंने क्यों लिखा अब समझिएगा। पहला इजी था, बच्चे ने किया, बड़ा अच्छा लगा, हार्ड आया हार्ड आया हार्ड आया हार्ड आया, नहीं कर पाया। अब यहां आता है कि यार कंप्यूटर बहुत कठिन आ गया, कंप्यूटर बहुत कठिन आ गया। अब तो फिर होता क्या है, हमारा लेवल जो होता है, कॉन्फिडेंस लेवल होता है नीचे, और यहीं पे बच्चा जहां देखिए डर ऐसी चीज है ना, अच्छे अच्छे चीज को बेकार कर देती है। तो यहाँ पे जब चार क्वेश्चन नहीं आए तो सोचेगा इतना ही कठिन पेपर आ रहा है तो फिर क्या होगा, लेकिन उसको नहीं पता था क्या लास्ट के जो 20 क्वेश्चन थे वो तो बहुत ही ईजी था, ठीक है। तो शुरू में बिल्कुल घबराइए नहीं, 50 क्वेश्चन को अटेंड करिए, आप यहाँ क्वालिफाई कर जाएंगे बिल्कुल आराम से। बात करते हैं यहाँ पे हिंदी 55 है, रीजनिंग 45, इंग्लिश पच्चीस, पचपन और जीके 25। अच्छा है, जीके बहुत ज़्यादा स्ट्रांग तो नहीं रहती, मेरी तो नहीं है, आप लोग की भी बहुत ज़्यादा, देखिए क्योंकि स्कोरिंग तो ये है, यहाँ पर क्या है 25 क्वेश्चन है, आया तो ठीक, नहीं तो थोड़ा बहुत तो आता ही है। हम्म, अब 180 क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो पहला हर्डल तो आपका ये है कि कंप्यूटर पार कर लीजिए। फिर यहाँ पे आपका दूसरा हर्डल ये है कि प्रीवियस ईयर कट ऑफ आप एक बार देख लीजिए, एक सौ तिरपन अनरिजर्व, एक सौ तिरालीस ओबीसी, एक सौ चार एस सी, एस टी पैंसठ, एक्स सर्विसमैन अट्ठावन, डीएफएफ सतहत्तर और पीएच एक सौ तीन। अब आपको कितना लाना चाहिए, 180 में कम से कम 145 नंबर अनरिजर्व को लाना चाहिए, ठीक है। 100% अगर मैं कहूं 100% सेफ होने वाली बात अगर आप करोगे तो अनरिजर्व को एक सौ एक सौ अस्सी में से 145 लाना पड़ेगा। डिपेंड करता है आपका पेपर कैसा है। अगर पेपर बहुत हार्ड है पेपर बहुत हार्ड है तब तो ठीक है, थोड़ा कम भी हो सकता है, और पेपर मॉडरेट है, पेपर मॉडरेट है तो ये मैं कह रहा हूं। और पेपर देखिए, पेपर कैसा होगा, पेपर मॉडरेट ही होगा, क्योंकि यूपीपीसीएल का पेपर कभी इजी आता ही नहीं है, ठीक है, इजी कभी आता ही नहीं है, तो इसलिए आपको इतना एक लेकर चलना होगा। तो इसी हिसाब से आप समझ लीजिए आपको कितना स्कोर करना है। 145 आप यहाँ पे करोगे और 20 नंबर टाइपिंग 165, ठीक है। थोड़ा सा रफ करने दीजिए मुझे, ठीक है। चलिए यहां तक बातें समझ में आ गई आपको। अब थोड़ा सा आपको टाइपिंग के बारे में बता दूं, ठीक है, सबसे ज्यादा बच्चे वहां परेशान होते हैं। चलिए अब आपको क्या करना है, अभी आपको केवल जितने दिन आपके पास बचे हैं केवल रिटर्न पर फोकस करिए, केवल रिटर्न पर टाइपिंग बंद कर दीजिए, टाइपिंग बंद कर दीजिए। इंक डालना पड़ेगा, अभी तो नहीं डालेंगे, चलिए काम चल जाएगा, ठीक है। टाइपिंग बंद कर दीजिए बिल्कुल, केवल रिटर्न पर फोकस करिए, एग्जाम हो जाने दीजिए। एग्जाम के बाद आपको वन मंथ मिल जाएगा, वन मंथ मिल जाएगा आपको टाइपिंग करने के लिए, ठीक है। मैं आपके साथ हूं, मैं आपको 100% गाइडेंस दूंगा, मैं आपको 100% सिखाऊंगा, 100% आपको टाइपिंग क्वालिफाई कराऊंगा, ठीक है। मेरे साथ साथ आप काम करिएगा, मैं आपको बिल्कुल, अगर आप रेगुलर आपके कमेंट आएंगे और आप लोग कहोगे तो मैं आपको बिल्कुल डे डे बाय डे सिखाऊंगा। एक दोस्त, एक टीचर, जो भी समझिए, आपको डे बाय डे गाइड करूंगा और आपकी रिपोर्ट लूंगा, आपको बिल्कुल सिखाऊंगा मैं, ठीक है, क्वालिफाई करा दूंगा। अभी लेकिन टाइपिंग बंद कर दीजिए, रिटर्न पे फोकस करिए। 180 में से 140, 145 स्कोर करने की कोशिश करिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि सर अब आपकी जो हिंदी होगी, क्वालि-, ये हिंदी तो क्वालिफाई करना मस्ट है, और इंग्लिश नहीं भी क्वालिफाई करेंगे तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको एक बात बता दूं, टाइपिंग जो क्वालिफाई नहीं कर पाएगा, टाइपिंग में जो फेल हो गया उसका सिलेक्शन भी नहीं हो पाएगा, उसका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, ठीक है। बहुत बड़ा तो मतलब हिंदी में पास हो गया, इंग्लिश में फेल हो गया, तो भाई कम से कम वो 165 नंबर रिटर्न में लेकर आए 180 में, तब जाके सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है। दोनों क्वालिफाई करेंगे तो आपको 20 नंबर मिलेगा, और केवल Kruti Dev पे है zero one zero zero one six, तो 20 नंबर आपको जरूरी है, 20 नंबर जरूरी है, ठीक है। तो आप अभी टाइपिंग का बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, टाइपिंग के लिए एक महीना कम से कम आपको मिलेगा, एक महीना मैं आपके साथ रहूंगा। बस अभी आपको क्या करना है, अपने एग्जाम पे फोकस करना है और आपको एक टारगेट लेकर चलना है कि कम से कम 140 45, ये तो मैं जनरल के लिए बता रहा हूं, बाकी आप इसी हिसाब से देख लीजिएगा, ठीक है। तो बने रहिए चैनल पर, आपको टाइपिंग क्वालिफाई कराने की मतलब कोशिश पूरी रहेगी। अगर आप भी कोशिश करोगे मेरे साथ तो हो भी जाएंगे, ठीक है। Thank you so much, bye bye, take care. आप सभी को शुभकामनाएं, गुड लक आप सभी को पेपर आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। उम्मीद करेंगे कि आपका पेपर अच्छा हो और आप क्वालिफाई हो, मिले, ताकि आप मुझे मिले टाइपिंग के लिए, ठीक है। Thank you so much, bye bye, take care.